Hello everyone, welcome to OOkul India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज का दिन है 26 अगस्त 2022 और आज का जो Indian Express Analysis है वो लेकर मैं आपके सामने यहाँ पर हाजिर हूँ। तो कल हमने इस सीरीज़ को स्टार्ट किया था, आई होप आप लोगों ने कल वाला जो video है वो देखा होगा और कुछ कमेंट्स मेरे को उसमें देखने को मिले, आप लोग उसको पसंद कर रहे हैं। लेकिन मैं आप लोगों से एक चीज़ की और गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ जो है अपना फीडबैक, जो जेन्युइन फीडबैक है कि अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ठीक है, अगर किसी भी चीज़ की आपको उसमें कमी लग रही है तो वो हमें ज़रूर बताइएगा, फिर उस तरीके से हम अपनी सीरीज़ में जो है वो थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे इस सीरीज़ को। और सबसे पहले आज हम लोग जो है न्यूज़पेपर पर नज़र डालेंगे कि न्यूज़पेपर के कौन-कौन से जो आर्टिकल्स हैं वो हमें कवर करने हैं और उसके बाद हम उन आर्टिकल्स को जो है डिटेल में देखेंगे, जैसे कि हमने कल के लेक्चर में देखा था। तो चलिए देखिए, ये आज का Indian Express है 26 अगस्त। हम सबसे पहले इसमें देखेंगे पेज नंबर 1 पर आप देखेंगे तो एक आपको इस तरीके की न्यूज़ दिखाई देगी कि जो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, उनके डिस्क्वालिफिकेशन की बात यहाँ पर की जा रही है। तो एक ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसी पेज पर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें एक न्यूज़ और दिखाई देगी कि Nepal installs recruitment of Gorkhas in Indian Army Agni under Agnipath scheme, कि नेपाल के जो गोरखा हैं उन्होंने मतलब उन्होंने ये बोला है कि अग्निपथ स्कीम में जो है नेपाल के गोरखा पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। तो क्या पूरा मुद्दा है और क्यों नेपाल के गोरखा का नाम जो है वो अग्निपथ स्कीम के साथ आ रहा है, इसको हम लोग देखेंगे। फिर ये सेकंड पेज है, इसमें तो पेज 1 का ही कुछ जो रिमेनिंग पोर्शन होता है वो आता है, आप लोगों को पता होगा, ठीक है ना। इसके बाद आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट आगे के पेज में बढ़ेंगे तो ये तो सब कुछ काम की चीज़ होती नहीं है, ठीक है। मैं आपको बता दूंगा जहां पर भी कुछ इंपॉर्टेंट होगा। इसके बाद आपका, अच्छा ये दिल्ली एडिशन है, ठीक है, ये दिल्ली एडिशन को हम लोग कवर कर रहे हैं। इसके बाद एक न्यूज़ यहाँ पर आई हुई है, इस पेज में यह है कि इंडिया सरपासेस चाइनाज शेयर, यानी कि इंडिया में जो है मतलब जो यूके के वीज़ा है, यूनाइटेड किंगडम के जो वीज़ा है वो सबसे ज़्यादा किसको मिल रहे हैं, इंडियंस को मिल रहे हैं, ठीक है। इसके पीछे भी रीज़न देखेंगे क्या क्या चीज़ें हैं। इसके बाद यहाँ पर एक न्यूज़ दी है कि PM to inaugurate China inspired memorial for Kutch quake victims. जो कच्छ में जो भूकंप आया था 26 जनवरी 2001 को, उसमें एक जो है एक स्मारक बनाया जा रहा है, एक मेमोरियल बनाया जा रहा है, उसका प्रधानमंत्री जो है वो इनॉग्रेशन करने वाले हैं, तो उसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो एक ये न्यूज़ दी हुई है कि हरियाणा में जो है डिस्कॉम्स के लॉस काफ़ी कम हो चुके हैं, ठीक है। पिछले छः सालों में हरियाणा में डिस्कॉम्स के लॉस काफ़ी कम हो चुके हैं और डिस्कॉम्स का मुद्दा जो है वो इंपॉर्टेंट रहता है, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। इसके बाद आगे आता है कि व्हाट्सएप की एक जो प्ली थी, एक याचिका थी, उसको दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है और उस पर नाम आया हुआ है सीसीआई का भी, that is competition commission of India. इसके बारे में भी थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। इसके बाद आगे बात कर लेते हैं कि और क्या क्या न्यूज़ हमें यहाँ पर कवर करनी है।
इसके बाद अगली जो ये न्यूज़ है एक्सप्रेस नेटवर्क वाले पेज में, इसमें यह है कि एक कॉन्ट्रैक्ट जो था वो इंडिया और चाइना के बीच में साइन किया गया था, तो वो कॉन्ट्रैक्ट जो है ख़त्म हो गया। रेलवेज़ का एक कॉन्ट्रैक्ट था और उसके चक्कर में चाइना और इंडिया जो है वो एक दूसरे से क्लेम ले रहे हैं, क्लेम मांग रहे हैं। इसके बाद इंडिया और ढाका की एक न्यूज़ है वाटर शेयरिंग को लेकर, शेयरिंग ऑफ रिवर वाटर, इसको थोड़ा सा बात करेंगे। इसके बाद आगे बात करते हैं तो यहाँ पर एक्सप्लेन पेज वगैरह में तो आज कुछ भी नहीं है, और एक्सप्लेन वगैरह को मैंने आपको कल भी बताया था कि हम लोग अलग से कवर करने की कोशिश करेंगे जब ये कुछ इंपॉर्टेंट होगा तब, ठीक है। ऐसा जिसमें रोज़ रोज़ कुछ इंपॉर्टेंट नहीं आता है, ठीक है। और इसके बाद आगे अगर मैं बढ़ूँ तो यहाँ पर इकोनॉमी वाले पेज में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप लोगों के लिए जो मैं आपको बताना चाहूँगा, और वो न्यूज़ ये है, flexible work spaces and hours PM for women in labour force, ठीक है। पीएम ने ये बोला है कि अगर महिलाओं को लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन बढ़ाना है तो उनके लिए जो है फ्लेक्सिबल वर्क स्पेसेस और फ्लेक्सिबल वर्क आवर्स रखने होंगे। इसकी भी हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। और इसके बाद एक लास्ट में यहाँ पर एक छोटा सा ये दिया हुआ है कि इंडिया जो है वो ग्लोबल सास कैपिटल बन सकता है। ग्लोबल सास कैपिटल मतलब सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस का कैपिटल बन सकता है। तो थोड़ा सा इसका जो डेटा यहाँ पर दिया हुआ है इसको भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और एक एक करके इन सारी न्यूज़ को डिटेल में देखते हैं। देखिए, जो सबसे पहली न्यूज़ हमारे पास है वो ये है कि disqualify Soren as MLA over mining lease. Election commission जो है वो किसको बता रहा है? गवर्नर को बता रहा है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। इलेक्शन कमीशन ने थर्सडे को बोला है कि जो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, उनका डिस्क्वालिफिकेशन होना चाहिए under the representations of the people act 1951। हमने पिछले लेक्चर में भी देखा था, कल के क्लास में भी हम लोग बात कर रहे थे कि ये जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है 1951 का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको हमें जल्द से जल्द कवर भी करना है, ठीक है। पूरे डिटेल में इसको हम लोग कवर करेंगे। और यहाँ पर जो इलेक्शन कमीशन है उसने एक नोटिस जो है वो सोरेन को जारी किया था मई के महीने में, और इन्होंने ये बोला था कि बेसिकली हेमंत सोरेन जो है उन्होंने section 9A of the representation of people act का वॉयलेशन किया है, ठीक है। बेसिकली इन्होंने क्या किया था कि कोई जो माइनिंग की एक लीज थी वो इन्होंने अपने नाम पे ली हुई थी, ठीक है। और उसमें बेसिकली ये होता है कि कोई भी सरकारी ऑफिशियल जो है, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल है, वो इस तरीके की कोई भी ऑफ जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वाला मामला होता है कि कोई भी ऐसे प्रॉफिट वाली चीज़ें वो अपने नाम पर नहीं ले सकते। तो यही चीज़ यहाँ पर इन्होंने बोली है कि section nine A of the representation of people act का ये वॉयलेशन है, और नाइन ए के according disqualification of an elected representative होता है, ठीक है। और वो तब तक रहता है जब तक कॉन्ट्रैक्ट इन फोर्स है। और क्योंकि इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बोला है कि इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर दिया है, सरेंडर कर दिया है, ऑलरेडी इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट को सरेंडर कर दिया है, तो इसलिए अगर मान लीजिए।
कि इलेक्शन कमीशन ने तो गवर्नर को बोला है, ठीक है। अब मान लीजिए इलेक्शन कमीशन के रिकमेंडेशन पर गवर्नर अगर इनको बर्खास्त कर देते हैं, ठीक है, मतलब इनको अगर डिस्क्वालीफाई कर देते हैं, तो तब भी ये क्या बन सकते हैं, मुख्यमंत्री बन सकते हैं। लेकिन शर्त वही है कि छह महीने में दोबारा इनको री इलेक्ट होना पड़ेगा, ठीक है ना। I hope ये बात क्लियर है। पॉलिटी में हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा हुआ है कि अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या एमएलए को अगर डिस्क्वालीफाई किया जाता है गवर्नर या प्रेसिडेंट के द्वारा, तो होता क्या है कि वो फिर से इस केस में क्या हो पाएगा कि वो फिर से मेंबर बन सकता है, मतलब सॉरी चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं ये, और उस केस में छह महीने के अंदर अंदर उनको दोबारा चुनाव लड़ना पड़ेगा, जीतना पड़ेगा, ठीक है। I hope ये बात क्लियर है कि क्या चल रहा है मुद्दा। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो चीज़ आ जाती है वो है article 191 disqualification of the MLC और एमएलए ऑफ अ स्टेट, ठीक है। इसके क्या क्या प्रोविजंस हैं आर्टिकल 191 के, ये यहाँ पर मैंने दिए हुए हैं, इनको डिटेल में आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। हालांकि I hope कि आपने पॉलिटी में पढ़ा होगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ा है तो यहाँ पर मैंने दिया हुआ है, इनको जरूर देख लीजिएगा आप। और इसके बाद एक आर्टिकल इंपॉर्टेंट जो आता है वो नेक्स्ट आर्टिकल है, that is article 192, decision on questions as to disqualification of a member. इसमें क्या है कि अगर कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि डिस्क्वालिफिकेशन को लेकर, तो उसमें डिसाइड कौन करते हैं, डिसाइडिंग पावर होती है गवर्नर के पास, और उनका डिसीजन जो है वो फाइनल होता है, मतलब बाइंडिंग डिसीजन होता है। और अपना फैसला लेते समय वो क्या कर सकते हैं, इलेक्शन कमीशन से क्या कर सकते हैं, एडवाइस ले सकते हैं, ठीक है, ओपिनियन ले सकते हैं, and shall act according to such opinion, और उस ओपिनियन के अकॉर्डिंग जो है वो एक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये जो इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन होती है ये बाइंडिंग नहीं है, ठीक है, इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन बाइंडिंग नहीं है, हालांकि गवर्नर का जो फैसला है वो फाइनल यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारे बात हो गई थी आर्टिकल 191, 191 एंड 192 रिगार्डिंग योर एमएलएज एंड एमएलसीज, ठीक है, एमएलए एंड एमएलसीज की बात हो गई थी, मतलब स्टेट में हम लोग बात कर रहे थे। तो सिमिलर जो आर्टिकल्स हैं फॉर दी सेंटर, ठीक है, पार्लियामेंट के लिए ऐसे कौन से आर्टिकल हैं जो डिस्क्वालिफिकेशन से डील करते हैं, ये आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। मैंने कल भी आपसे कुछ सवाल पूछे थे, कमेंट सेक्शन में आपने नहीं बताए हैं, तो प्लीज उसको बताइएगा कि पार्लियामेंट में ऐसे कौन से आर्टिकल हैं जो डील करते हैं with the disqualification of the members of parliament, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बात करते हैं, Nepal stalls recruitment of Gorkhas in Indian Army under Agnipath scheme. मतलब नेपाल ने अपने गोरखास जो है उनकी रिक्रूटमेंट अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत रोक दी है। उन्होंने ये बोला है कि जो नेपाल के गोरखा है वो अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत रिक्रूट नहीं होंगे। अब पहली बात तो यह है कि अग्निपथ स्कीम क्या है ये तो आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है ना।
उसके बाद ये अग्निपथ स्कीम में गोरखास आएंगे क्यों? क्योंकि गोरखा तो कहाँ के हैं, नेपाल के हैं, तो ये नेपाल के गोरखा इंडिया में करेंगे क्या, है ना। इसके बारे में अगर आप लोगों को थोड़ा सा इसका इतिहास जो है अगर वो पता है तो उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। ये बेसिकली कंटेक्स्ट ये चल रहा है कि जो इंडियन आर्मी चीफ है, जो अभी कुछ समय पहले चेंज हुए हैं, जनरल मनोज पांडे, इनको एक ऑनरेरी जनरल का जो है नेपाल आर्मी के ऑनरेरी जनरल का एक वो मिलने वाला था, ठीक है, मतलब क्या बोलते हैं इसको, एक पोजीशन, एक ऑनरेरी पोजीशन मिलने वाली थी, क्योंकि इंडिया और नेपाल के बीच में यह है कि उनके जो हाईएस्ट ऑफिशियल्स हैं उनको ये चीज़ें आपस में मिलती रहती हैं, एक दूसरे को बारी बारी से ये चीज़ें मिलती रहती है, मतलब ये जो ऑनरेरी जनरल का एक पोजीशन होती है वो, ठीक है। अब इसमें यह हुआ है कि जो गोरखास इंडियन इंडियन आर्मी है वो अग्निपथ स्कीम में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है। अब ये ऐसा हुआ क्यों है? अब यहां पर था क्या कि जो इंडिया, जो नेपाल के गोरखास थे, जब इंडिया ब्रिटिश रूल के अंदर में था तो उस समय यानी कि नाइनटीन सेंचुरी से ही जो इंडिया, ये जो नेपाल के गोरखा थे ये ब्रिटिश आर्मी में काम करते थे। पहले तो ये इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो होती थी उसमें काम करते थे, ठीक है, पहले तो ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करते थे ये, और उसके बाद जब ब्रिटिश इंडियन आर्मी हुई तो उसमें ये काम करते थे, ठीक है। और जब उसके बाद इंडिया जो है आज़ाद हुआ 1947 में, तब इस तरीके का एक एग्रीमेंट किया गया between India, Nepal and Britain कि कुछ जो गोरखाज होंगे, ठीक है, वो इंडियन आर्मी में काम करेंगे और कुछ जो गोरखाज हैं वो ब्रिटिश आर्मी में काम करेंगे, ठीक है। ऐसा बोला गया tripartite agreement of 1947 between India, Nepal and Britain, ठीक है। इसमें यही चीज बोली गई है कि स्प्लिट द गोरखा रेजिमेंट, जो गोरखा रेजिमेंट है उसको स्प्लिट किया गया between the British and the Indian armies, ठीक है। छह गोरखा यूनिट जो है वो इंडिया की आर्मी का पार्ट बने और चार जो है वो ब्रिटिश आर्मी का पार्ट बने, ठीक है। ऐसा इसमें कहानी है, मतलब ये इसका इतिहास है। अब इसमें जो चीजें थी कि इन दोनों की जो कंडीशंस होंगी, मतलब जो कंडीशंस ऑफ सर्विस होंगी वो एक जैसी होंगी, ताकि उनको आपस में भेदभाव ना लगे कि हम तो ब्रिटिश आर्मी में काम कर रहे हैं तो हम तो सुपीरियर हैं, या हम इंडियन आर्मी में काम कर रहे हैं तो हम इंफीरियर हैं, या इंडियन आर्मी में काम कर रहे हैं तो सुपीरियर है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। इनके लिए सेम कंडीशंस ऑफ सर्विस रखी गई थी, ठीक है, ताकि दोनों को एक जैसी चीजें लगे। लेकिन अब इंडिया में हुआ क्या कि जो ये अग्निपथ स्कीम आई है उसके अंतर्गत ये बोला गया है कि चार साल की सिर्फ नौकरी करनी होगी और उसके बाद उनको नौकरी से निकाल दिया जाएगा, है ना। मतलब सिर्फ 25% को आगे बढ़ाया जाएगा और बाकी 75% को निकाल दिया जाएगा और उनको जो है एक मुश्त एक राशि दे दी जाएगी, एक रकम दे दी जाएगी और उसके बाद उनके लिए पेंशन का कोई भी प्रोविजन नहीं है, ठीक है। तो इसलिए बेसिकली ये मुद्दा आया है कि इन्होंने बोला कि जब इसमें पेंशन नहीं मिलेगी तो फिर हमारा ये जो ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ था जिसमें ये था कि जो इंडियन आर्मी और ब्रिटिश आर्मी में दोनों रेजिमेंट्स के ये गोरखास काम कर रहे हैं उनके बीच में फिर एक तरीके का डिफरेंशिएशन हो जाएगा, तो इसलिए वो ये नहीं चाहते, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप important provisions of the tripartite agreement देख लीजिएगा क्या है, वो मैंने आपको यहाँ पर दिए हुए हैं।
ठीक है, कि ये जब आपको PDF डाउनलोड करेंगे इसका तो देख लीजिएगा। कल वाली PDF भी अभी तक अपलोड नहीं हुई है, लेकिन उसको हम कर देंगे बहुत जल्द। ठीक है, तो इसके भी मैंने कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इनको देख लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि इनकी जो टर्म ऑफ सर्विस है वो कम से कम इतनी होनी चाहिए to qualify for a pension. ठीक है, कि कम से कम इन लोगों को पेंशन मिले। लेकिन इंडिया में फिर वही प्रॉब्लम है कि जो अग्निपथ स्कीम है उसमें पेंशन वगैरह का कोई प्रोविजन नहीं है, तो इसलिए ये चीज़ें वो नेपाल वाले ये बोलते हैं कि ये हमारे जो ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट साइन हुआ था 1947 में उसका वॉयलेशन है। ठीक है, इसलिए उन्होंने मना कर दिया है कि जब तक ये चीज़ें मतलब क्लियर नहीं होती हैं तो जो नेपाली गोरखाज है वो अग्निपथ स्कीम के थ्रू रिक्रूट नहीं होंगे। I hope clear है बात। इसके बाद यूके स्टडी वीजाज जो है इंडिया ने चाइना को सरपास किया है, यानी कि यूके में जितने भी स्टडी वीजाज मिल रहे हैं सबसे ज़्यादा किसको मिल रहे हैं, इंडियंस को मिल रहे हैं। ठीक है, तो largest share of study visas जो है यूनाइटेड किंगडम के द्वारा जो इशू किए जा रहे हैं वो किसको मिल रहे हैं, इंडिया को मिल रहे हैं। और सबसे ज़्यादा पहले चाइना को मिलते थे, अब इंडिया सबसे टॉप पर आ गया है। ठीक है, यहाँ पर कुछ थोड़ा सा ऐसा डेटा है, मतलब जैसे इंटरनेशनल रिलेशन वगैरह कुछ डेटा यूज़ होता है उसमें आप इस तरीके का डेटा यूज़ कर सकते हैं कि अगर जुलाई 2021 से जून 2022 तक के बीच का डेटा देखा जाए तो most visitor visas and skilled worker visas जो है वो किसको मिले हैं, इंडियंस को मिले हैं। ठीक है, स्टडी वीजाज तो है, यहाँ पर तीन तरीके की वीजाज की बात हो रही है। एक तो जो स्टडी के लिए वीजा दिया जाता है, मतलब ऐसे स्टूडेंट्स जो यूके जाके पढ़ाई करते हैं, इंडिया के स्टूडेंट्स होते हैं, उनको स्टडी वीजाज दिया जाता है। कुछ ऐसे होते हैं जो विजिटर वीजाज लेके जाते हैं, मतलब जैसे टूरिस्ट है ना, जो मान लीजिए यहाँ से यूके घूमने जाएंगे उनको क्या दिया जाएगा, विजिटर वीजाज। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कुछ काम वगैरह करने वहां पर जाते हैं, है ना, तो स्किल्ड वर्कर उनको दिया जाता है स्किल्ड वर्कर वीजाज। ठीक है, तो इन तीनों ही चीजों में जो है इंडिया सबसे आगे है अभी यूके के उसमें। अब यहाँ पर यह दिया गया है कि इंडिया और चाइना जो है वो मिला के 48% of all the sponsored study visas granted by the UK, मतलब यूके जितने भी स्पॉन्सर्ड स्टडी वीजाज जारी करता है, स्पॉन्सर्ड मतलब जिसके थ्रू मतलब वहां पर कुछ स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है, है ना, तो जितने भी टोटल जारी करता है यूके उसमें से 48% किसके पास है, इंडिया और चाइना के पास। ठीक है, और यूके जो है वो एक पॉपुलर हॉलीडे डेस्टिनेशन भी बना हुआ है। मैंने आपको बताया कि 28% ऑफ द विजिटर वीजाज जो है वो इंडियंस को मिले हुए हैं, मतलब जितने भी विजिटर वीजाज यूके ने जारी किए हैं वो किसको मिले हैं, इंडिया को, यानी कि इंडियंस जो है वो वहां भी घूमने भी बहुत जा रहे हैं। और साथ ही साथ अगली बात यह है कि 46% of the all skilled work visas जो है वो भी इंडियंस को मिल रहे हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा ये डेटा को आप लोग नोट कर लीजिएगा क्योंकि इस तरीके का डेटा कभी कभार मेंस में काम आ जाता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर ये एक डायग्राम में दिया हुआ है कि स्टडी वीजा की अगर हम बात करें तो ये जो है वो ट्रेंड है, यानी कि सबसे ज्यादा किसको मिले हुए हैं, इंडिया को, फिर चाइना, नाइजीरिया, पाकिस्तान और यूएस। और वर्क वीजाज की अगर हम बात कर लें तो वो भी सबसे ज्यादा इंडिया को है, इंडिया, नाइजीरिया, फिलीपींस, जिम्बाब्वे और यूएस। ठीक है, अब यहाँ पर एक सवाल बेसिकली ये भी आ रहा था कि जो स्टडी वीज़ाज इतने ज़्यादा हो रहे हैं, जो आपको पता होगा कि हमने लास्ट टू लास्ट ईयर जो है एक नई पॉलिसी निकाली थी, that is new education policy 2020, ठीक है। और उसमें इस तरीके की बात बोली गई थी कि यहाँ का इंडिया का जो स्टडी का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस तरीके का बनाया जाएगा कि यहाँ से ज़्यादा लोग जो है वो देश के बाहर ना जाएं, ठीक है। लेकिन ये चीज़ यहाँ पर देखने को फिर भी हमें मिल रही है कि बहुत ज़्यादा जा रही है। तो उसके पीछे मतलब ये एक तरीके का आप कह सकते हैं कि एनईपी के इम्प्लीमेंटेशन में चैलेंजेस है कि लोग जो है बाहर अभी भी जा रहे हैं, तो प्रॉपर इसका जो है वो इसमें अभी भी कुछ चीज़ें को चेंज करने की ज़रूरत है कि जैसे ये हो सकता है कि बाहर की कुछ यूनिवर्सिटीज़ वगैरह जो है वो इंडिया में इस्टेब्लिश करने की, उनके कुछ ब्रांचेज वगैरह यहाँ पर खोलने की बात की जाए, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें जो है वो यहाँ पर की जानी चाहिए। और एक चीज़ और भी हमें देखने को मिल रहा है कि लोग काम के लिए भी इंडिया को छोड़कर बाहर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो ब्रेन ड्रेन वाली सिचुएशन है वो भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इन सब चीज़ों से लड़ने के लिए जो है कुछ ना कुछ तरीके निकालने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मतलब यहाँ पर कुछ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बेटर करने की ज़रूरत है, कुछ एजुकेशन के फील्ड में इस तरीके का करने की ज़रूरत है कि लोगों को जो है वो एक क्वालिटी एजुकेशन जो उनको बाहर मिल रही है वो इंडिया में मिल सके, ताकि वो देश के बाहर ना जाए, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें हो सकती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। PM to inaugurate China inspired memorial for Kutch quake victims, ठीक है। गुजरात का कच्छ, उसके भुज में, है ना, आपको याद होगा भुज में 26 जनवरी 2021 को सुबह सुबह, 26 जनवरी आप सभी लोगों को पता है हमारा रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस, तो जब सुबह सुबह बच्चे स्कूल जा रहे थे अपना 26 जनवरी रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करने, तभी एक बहुत भारी भूकंप आता है और उसमें बहुत सारे जो बच्चे हैं वो मर जाते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे बच्चे इसमें मर जाते हैं। तो उन्हीं के मेमोरियल में एक स्मारक बनाया जा रहा है, उन्हीं की याद में एक स्मारक बनाया जा रहा है। और ये स्मारक जो बनाया जा रहा है वो चाइना के बेचुआन मिडिल स्कूल, ठीक है, बेचुआन मिडिल स्कूल के जो टीचर्स और स्टूडेंट्स डाई हुए थे, वहां भी एक बार बहुत भयानक भूकंप आया था 2008 में। तो चाइना ने जो है इस तरीके का एक वहां पर मेमोरियल बनाया हुआ है, कहां पर? सिचुआन में, ठीक है, सिचुआन में एक इस तरीके का मेमोरियल बनाया हुआ है चाइना ने। तो उसी से इंस्पायर होकर जो इंडिया है वो भी एक मेमोरियल बनाने की बात कर रही है। कहां पर बना रही है? अंजार में, ठीक है, कच्छ के अंजार में। और स्मारक का जो नाम है that is वीर बालक स्मारक, ठीक है, वीर बालक स्मारक बनाया जा रहा है। और साथ ही साथ जो है एक स्मृति वन भी बनाया जा रहा है भुज में।
ये भी एक वही मेमोरियल है जो सिचुआन से इंस्पायर्ड है, ठीक है। अब यहाँ पर एक बड़ी मतलब एक अजीब सी बात मुझे पढ़ने में लगी कि इंडिया का जो इंसिडेंट हुआ था वो, सॉरी ये मैंने गलत लिख दिया, 2001 है ये, ठीक है। इंडिया का जो इंसिडेंट हुआ है वो 2001 का था, चाइना में जो इंसिडेंट हुआ है वो 2008 में हुआ है, ठीक है। लेकिन हम लोग बना रहे हैं मेमोरियल इनको देखकर, ठीक है। मतलब इतना ही मैं कहना चाहूंगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं। I hope आप बात को समझ रहे हैं कि 2001 में जिसके वहां घटना घटी वो 2008 वाले को देखकर मेमोरियल बना रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं आगे। तो इस तरीके का कुछ ये जो बाल स्मारक है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा, ये इसका फिगर है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो आप लोगों के लिए एक मैप वर्क बन जाता है, ठीक है, जो मुझे लगा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो सकता है वो आप देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको गुजरात के रीजन में भुज दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट आपको जगहों के नाम दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि अहमदाबाद आपको दिख रहा है, ठीक है, वडोदरा दिख रहा है, भरूच, सूरत, ठीक है, भावनगर, अमरेली, जूनागढ़, सोमनाथ और पोरबंदर, राजकोट, है ना। तो ये कुछ जामनगर, तो कुछ इस तरीके के जो आपको जगह दिख रही है, थोड़ा सा इनकी लोकेशंस देख लीजिएगा, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि मैप में आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि arrange them from east to west, north to south, तो वो थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। जो भी इस तरीके की जगह वगैरह न्यूज़ में आ रही है उसको देखते रहिए, थोड़ा सा आपका जो मैप वर्क है वो भी स्ट्रांग होता चलेगा, ठीक है। इसके बाद ये वाला जो मैप दिखाया मैंने चाइना का, ये आपको एक रीजन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये है सिचुआन रीजन, ठीक है, जहां पर वो स्कूल था जहां पर 2008 में भूकंप आया था, तो वो यहाँ का रीजन है। एक तो ये थोड़ा सा इसकी लोकेशन देख लीजिएगा, और साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए बनता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है कि चाइना से बहने वाली जो नदियां हैं, ठीक है, क्योंकि ये नदियों का जो क्वेश्चन है वो UPSC बहुत ज़्यादा पूछता रहता है, तो इसको आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। जो भी यहाँ की चाइना की इंपॉर्टेंट रिवर्स वगैरह है वो यहाँ से आप देख लीजिएगा, ठीक है। I hope clear है बात। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं। हरियाणा ने जो है अपने डिस्कॉम के लॉसेस, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है इलेक्ट्रिसिटी की, जो बिजली को क्या करती हैं, बांटती हैं, डिस्ट्रीब्यूट करती है, उनके लॉसेस को क्या कर दिया है, आधा कर दिया है, ठीक है, हाफ कर दिया है। अब ये हुआ कैसे है, इन्होंने अपना जो एग्रीगेट टेक्निकल और कॉमर्शियल लॉसेस होते हैं, that is A T N C losses होते हैं, इनको 50% तक कम कर दिया है, ठीक है। और ऐसा ये कैसे कर पाए हैं, जो बिजली की चोरी हो रही थी उस पर उन्होंने चेक लगाया, मतलब उसको इन्होंने पकड़ा, और साथ ही साथ जो पेंडिंग पावर बिल्स थे, जो बकाया बिजली के बिल थे, उसका भी इन्होंने क्या किया है, रिकवरी की है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हुआ है, जो इनके लॉसेज हैं वो कम हो गए हैं। तो इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए ये है कि ये जो A T N C losses होते हैं ये अगर हम इस पर काबू पा लें, मतलब इसको अगर हम कम कर लें, तो एक तो हमारी जो एनर्जी है वो भी बचेगी। क्यों? क्योंकि देखो इलेक्ट्रिसिटी का थेफ्ट हो रहा है, है ना, तो एक तो बिजली बचेगी और साथ ही साथ जो रेवेन्यू है उस पर भी फायदा मिलेगा, मतलब रेवेन्यू जो हमारा राजस्व है, जो पैसा मिलता है वो भी ज्यादा मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर बेसिकली एक रेटिंग और एक रिपोर्ट का नाम दिया गया है कि tenth annual integrated rating and ranking हुई है पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटीज की, उसमें हरियाणा जो है वो नंबर दो पर आया है और नंबर एक पर जो है that is Gujarat, ठीक है। ओनली आफ्टर गुजरात, नंबर वन पर गुजरात है और नंबर दो पर आया है हरियाणा। अब हरियाणा का यहाँ पर कुछ डेटा दिया हुआ है। बेसिकली इन्होंने तो पहले ये चीज़ बोली कि हम ऐसा कर क्यों पाए। इन्होंने ये बोला कि जितने भी ऐसे डिफंक्ट मीटर्स थे, टेम्परिंग या क्लोज्ड हाउसेस थे, वहां पर इन्होंने थोड़ा सा कंट्रोल किया है। जो मीटर वगैरह खराब थे, है ना, जिसके साथ छेड़खानी की गई थी, उनको साथ थोड़ा सा सुधार किया है, तो ये सारे लॉसेज वगैरह कम हुए हैं और उससे फायदा मिला है। तो हरियाणा की सरकार यहाँ पर यह बोल रही है कि पूरे के पूरे राज्य में लगभग 6,704 गांव हैं, जिसमें से 5,620 गांवों को जो है राउंड द क्लॉक इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। मतलब वो बोल रहे हैं कि हमारे पास बिजली जो है वो बहुत ज़्यादा है, और वो ऐसा इसलिए इंप्रूवमेंट हो पाया है क्योंकि पिछले छः साल से वो इस तरीके के जो लॉसेज हैं उनको काफ़ी कम करते आए हैं, ठीक है। और साथ ही साथ ये ये भी बोल रहे हैं कि सोलर एनर्जी के सेक्टर जो है वो भी हरियाणा में काफ़ी डेवलप्ड है। 75% तक जो है सरकार की तरफ से वहाँ पर सब्सिडी दी जाती है। और अब वहाँ पर एक ये भी काम चल रहा है कि जो बड़ी नहरें हैं, जो कैनाल्स हैं, उनको ढका जा रहा है, उसके ऊपर भी फिर पूरा का पूरा जो है वो सोलर पैनल्स लगा दिए जाएंगे। उससे डुअल फायदे हैं कि एक तो क्या होगा कि इलेक्ट्रिसिटी बचेगी, ठीक है, क्योंकि सोलर से अगर बनाएंगे तो इलेक्ट्रिसिटी बचेगी, और साथ ही साथ ये भी है कि नहरों को ढक दिया जाएगा तो उससे जो नदियां हैं, सॉरी जो नहरें हैं, जो कैनाल्स हैं, वो भी साफ रहेंगी, क्लीन रहेंगी, ठीक है। आई होप क्लियर है बात। इसके बाद आगे बात करते हैं SC Jung's WhatsApp plea paves way for CCI probe, ठीक है। दिल्ली हाईकोर्ट ने व्हाट्सएप की एक प्ली, एक याचिका थी, उसको खारिज कर दिया है, ठीक है। व्हाट्सएप ने जो लास्ट ईयर अपनी एक प्राइवेसी पॉलिसी निकाली थी, उस प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने बोला था कि ये पॉलिसी गलत है, ठीक है। और उसके अगेंस्ट जो है ये जो व्हाट्सएप कंपनी है उसने क्या किया था, अपील की थी और उसको दिल्ली हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। दिल्ली हाईकोर्ट ने बोला ये जो बात आप कर रहे हैं वो सही नहीं है, मतलब व्हाट्सएप से बोला कि बात सही नहीं है, क्योंकि व्हाट्सएप बेसिकली क्या करता है कि जो आपका पर्सनलाइज्ड डेटा है उसको शेयर करता है बाकी फेसबुक कंपनीज के साथ, ठीक है। अब उन्होंने जो दिल्ली हाईकोर्ट ने इस प्ली को रिजेक्ट किया है वो ये कहते हुए किया है कि एक तो जो आप डेटा शेयर कर रहे हैं वो किस तरीके से कर रहे हैं उसमें पूरी तरीके से पारदर्शिता या ट्रांसपेरेंसी नहीं है, और साथ ही साथ जो है वो वॉलेंट्री और specific user content user consent base पर नहीं हो रहा है। मतलब जो यूजर अपना डेटा शेयर करना चाहे आप उससे पूछ नहीं रहे हैं, ठीक है, पहली बात वॉलेंट्री बेसिस पर नहीं हो रहा है। और दूसरा जो है वो आप यूजर की उसमें कोई कंसेंट नहीं ले रहे हैं, मतलब आप यूजर से ये नहीं पूछ रहे हैं कि आपका डेटा शेयर किया जाएगा नहीं किया जाएगा, ऐसा आप नहीं पूछ रहे हैं, तो इसलिए जो आपकी याचिका है उसको खारिज किया जाता है, ठीक है। I hope ये बात क्लियर है। अब कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ा सा यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मतलब ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कंपटीशन एक्ट ऑफ 2002 को इन्फोर्स करने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। एमआरटीपी एक्ट था एक 1969 का, उसको रिप्लेस किया गया था कंपटीशन एक्ट के द्वारा 2002 का, on the recommendation of the Raghavan committee. और इसकी जो कंपोजिशन वगैरह है वो भी थोड़ा देख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने ये चीज़ें दी हैं, ठीक है। मैं पूरा पढ़ने बैठूंगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। साथ ही साथ ये जो सीसीआई है इसके कौन कौन मेंबर्स हो सकते हैं, उनकी एलिजिबिलिटी क्या है वो भी थोड़ा सा देख लीजिएगा यहाँ से आप, ठीक है। और इसके बाद जो इसके रोल्स और ये जो कंपटीशन एक्ट है इसके बारे में भी दिया हुआ है कि कंपटीशन एक्ट के थ्रू एक कंपटीशन अपीलेट ट्राइब्यूनल बनाया गया था और बाद में इसको जो है वो NCLAT that is national company law appellate tribunal से इसको रिप्लेस कर दिया गया है। और इसके बाद जो सीसीआई के रोल्स हैं और जो फंक्शंस हैं वो भी मैंने यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, इनको भी आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि इसमें ऐसा कुछ पढ़ने बैठने का है नहीं, मैं पढ़ने बैठूंगा पाँच मिनट लगेंगे, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। खुद से आप लोग उसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो न्यूज़ आई है वो ये है कि contract ended and China firm claims damages and railway replies with counter. अब ये हो क्या रहा है कि चाइना ने जो है एक 471 करोड़ का जो है कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, ठीक है। कुछ उसके सिग्नलिंग और टेलीकॉम आर्म का कुछ काम चल रहा था उत्तर प्रदेश में, और ये काम जो है वो बीच में ख़त्म हो गया। तो अब ये जो चाइना वाले हैं वो 279 करोड़ का इंडिया से क्या मांग रहे हैं, कंपनसेशन मांग रहे हैं, ठीक है। अब ये सारा का सारा मुद्दा जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर चल रहा है, इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के रूल के अकॉर्डिंग ये मुद्दा चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर इंडिया ने जो है एक काउंटर अटैक किया है चाइना के ऊपर, कह सकते हैं इंडिया का जो dedicated freight corridor corporation of India है, ठीक है, that is DFCCIL, इन्होंने क्या करा है, एक काउंटर क्लेम जारी कर दिया है इकहत्तर करोड़ का कि भैया इकहत्तर करोड़ रुपए आप हमें दीजिए, ठीक है। अब वो किस बेसिस पे किया है उसको हमें जानने की जरूरत नहीं है, बस ये तो basically context of the news हो गया। हमारे लिए यहाँ से जो इंपॉर्टेंट चीज़ बनती है वो ये है, ठीक है। हालांकि इसको आप लोगों ने पहले पढ़ा होगा, लेकिन फिर से थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिएगा। Dedicated freight corridor corporation of India limited, ये under the ministry of railways है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। और ये क्या काम करता है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। Planning and development, deployment of monetary resources, building, upkeep and the operation of the DFCs, जो डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर्स है उनके रिलेटेड ये काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये जो डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर नेटवर्क है इसका प्रोजेक्ट मैप ये इसी की वेबसाइट से लिया गया है, ठीक है।
यहाँ पर आपको कुछ कॉरिडोर्स दिख रहे हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर नाम दिख रहा होगा ईस्टर्न डीएफसी, है ना, ईस्टर्न डीएफसी आपको दिख रहा है, वेस्टर्न डीएफसी दिख रहा है। तो थोड़ा बहुत इनको आप लोग नोट जरूर कर लीजिएगा कि कौन सा डीएफसी कहाँ से मैच करता है, ठीक है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगर UPSC में नहीं आता है तो किसी और एग्जाम में, रेलवेज, एसएससी वगैरह में पूछे जा सकते हैं, तो देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। और UPSC में भी खैर पूछा जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए, इसके बाद अगली जो न्यूज़ है वो ये है कि दिल्ली और Dhaka discusses sharing of river water, ठीक है। बेसिकली इंडिया और ढाका यानी कि बांग्लादेश के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एमओयू साइन हुआ है for the sharing of water of Kushiyara river, ठीक है। इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो है वो 54 यानी कि चौवन नदियां बहती हैं, सेवन जो है वो पहले ही एग्रीमेंट का पार्ट हो चुकी थी और आठ जो है वो रिसेंटली इसमें और ऐड कर दी गई है, ठीक है। तो टोटल 54 नदियां हैं। अब यहाँ पर एक जेआरसी की मीटिंग हुई थी, that is joint river commission की मीटिंग हुई थी, और उसमें कुछ इन नदियों का नाम सामने आया है, ठीक है, जैसे कि गैंजेस यानी कि गंगा, तीस्ता, मनु, मुहुरी, खोवारी, गोमती, धारला, दुधकुमार एंड कुशियारा, ठीक है। तो थोड़ा सा इन इन चीज़ों को आप नाम वगैरह देख लीजिए, इन नदियों को ज़रूर से मैप वगैरह में मार्क कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर जो जो चौवन नदियाँ हैं, हालांकि ये इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर इनके नाम थोड़ा सा आप लोग देख पाएँ तो देख लीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर एक बार ये दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देखिए, ये सबसे पहले तो ये ट्रांस बाउंड्री रिवर्स की बात है, ठीक है। ये जो ट्रांस बाउंड्री रिवर्स हैं इनके नाम यहाँ पर आपको सारे के सारे दिख जाएंगे, ठीक है। ये सारे के सारे जो नदियां हैं वो यहाँ पर आपको दिख रही हैं, ठीक है। एक तो आपका ये इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाता है, थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा। एज सच कोई बहुत ज़्यादा तो खैर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ठीक है, फिर भी एक बार नज़र इस पर ज़रूर मार लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ये जो बांग्लादेश की नदियां हैं, सारी की सारी जो नदियां हैं जो बांग्लादेश से बह रही हैं, उसका मैप विकिपीडिया से लिया गया है, ठीक है। तो क्रेडिट्स विकिपीडिया को जाते हैं, थोड़ा सा इसको भी देख लीजिएगा एक बार। यहाँ पर आपको नदी दिख रही होगी, that is your Kushiyara river, ठीक है। ये कुशियारा आपको यहाँ पर दिख रही है, I hope इसको देख लीजिएगा। इसके बाद अगर मैं अगला बात करता हूँ तो अगला यहाँ पर जो है ये जॉइंट रिवर कमीशन के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। ये जॉइंट रिवर कमीशन के बारे में दिया हुआ है, थोड़ा सा इसको भी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि फिर वही बात है, मैं ये सारा कुछ पढ़ने बैठूंगा तो कोई उसका फायदा नहीं है, ठीक है। मैंने आपको इसीलिए लिंक दे दिए हैं, लिंक आपको पीडीएफ में भी मिल जाएंगे, वहां से जाके इनको थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, ठीक है। I hope clear है बात। चलिए इसके बाद आगे बात करते हैं flexible work spaces and hours. PM कह रहे हैं for women in labour force, यानी कि महिलाओं का अगर हमें पार्टिसिपेशन जो है वो लेबर फोर्स में अगर बढ़ाना है तो उसके लिए उनको फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस देना पड़ेगा और फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स भी देने पड़ेंगे, ठीक है। ये सर पीएम बोल रहे हैं क्योंकि अभी एक जो है कॉन्फ्रेंस चल रही है, है ना, एक कॉन्फ्रेंस चल रही है लेबर फोर्स की, जिसमें बेसिकली ये जो लेबर लॉज थे, जो चार लेबर लॉज आए थे उनको इम्प्लीमेंट करने की बात हो रही है, ठीक है।
तो पहले यहाँ पर जो है ये दो लेबर लॉज जो है वो बनाए जाएंगे, जैसे कि the code on social security और द कोड ऑन वेजेस, पहले इनको इंप्लीमेंट किया जाएगा। और उसके बाद बोला है कि जो दो बाकी बचे हुए लॉज हैं, that is industrial relations laws और occupational safety health and working conditions code, ठीक है, फिर इसको जो है वो इंप्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है। तो आई होप बात क्लियर है। अब बेसिकली यहाँ पर जो आपका पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे होता है, ठीक है ना, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो पीएलएफएस होता है, उस पर थोड़ा सा आप डेटा देख लीजिएगा कि महिलाओं का जो वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन है वो कितना है, ठीक है, उसमें कुछ थोड़ा बहुत डेफिनेशंस दी होंगी, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको नहीं बता सकता, मैंने आपको कल के लेक्चर में भी ये चीज़ बोली थी, ठीक है। इसके बाद जो लास्ट यहाँ पर है वो ये है कि इंडिया जो है वो अगला ग्लोबल सास कैपिटल बन सकता है। पहली बात तो ये है कि व्हाट इज अ सास, ठीक है। सास का फुल फॉर्म होता है सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस। जब कोई कंपनी आपको सॉफ्टवेयर देती है यूज करने के लिए एज अ सर्विस, तो उसको बोला जाता है सास, ठीक है। जैसे कि आपका गूगल है, Google is a SaaS, Gmail आपका हो गया, ठीक है ना, जीमेल आपका है, ये जो हम जिसमें हमने पीपीटी बनाई हुई है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये एक तरीके का सास है, ठीक है। बाकी जो क्लाउड सर्विसेज होती हैं, जैसे कि आज की डेट में आप देख रहे होंगे कि जूम है, स्काइप है, these all are your SaaS services, मतलब सॉफ्टवेयर एज अ सर्विसेज, ठीक है। तो इसमें बेसिकली ये बोला है कि आज की डेट में अगर हम बात करें तो इंडिया में 18 सास यूनिकॉर्न्स हैं, ठीक है, जो कि 2018 में सिर्फ एक ही हुआ करता था, और इंडिया में तीसरा सबसे बड़ा सास का इकोसिस्टम बन रहा है आफ्टर यूएसए एंड चाइना, ठीक है। और 50% ऑफ द सास प्रोवाइडर जो है वो अभी भी ये समझते हैं कि driving greater awareness for SaaS product continues to be a prerequisite for customer acquisition, यानी कि अगर वो कस्टमर को एक्वायर करना चाहते हैं तो अभी भी उनको क्या है कि ग्रेटर अवेयरनेस, ठीक है, ग्रेटर अवेयरनेस जो है वो अपने प्रोडक्ट के बारे में लोगों को देनी पड़ेगी, तभी जो है वो ज़्यादा कस्टमर वो एक्वायर कर पाएंगे, ठीक है। 100 से ज़्यादा यूनिकॉर्न्स इंडिया में है, आई होप आपको पता होगा। और यूनिकॉर्न क्या होते हैं उसकी डेफिनेशन आप लोग मुझे, या उसकी जो एक क्राइटेरिया होता है वो मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। तो यही सारी न्यूज़ थी आज की इंपॉर्टेंट। जो भी कुछ और न्यूज़ अगर इंपॉर्टेंट होगी तो वो आप लोगों के लिए अलग से प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो इस video में हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर से मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप लोग इस पूरे के पूरे सेशंस को देख रहे हैं तो प्लीज़ फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। वीडियोस को लाइक करना ना भूलें अगर पसंद आ रही है तो। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ, ताकि उनको भी फ़ायदा मिल सके। और अगर चैनल अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी अगर आप हमारे जो अदर चैनल्स हैं यूट्यूब पर उनको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Telegram पर हमारा जो ग्रुप है OOkul GS UPSC discussion forum, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही साथ सोशल मीडिया पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं और अपनी कोई भी बात आप हम तक पहुंचा सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे कल के दिन में न्यूज़ एनालिसिस के साथ Indian Express के। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा, पढ़ाई जम के करते रहिए। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.